नमस्कार दोस्तों, my tricks video में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और मेरा नाम है रामबाबू कुमार। दोस्तों बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि बैनर कैसे बनाया जाता है, वो भी एंड्रॉयड मोबाइल से। तो आज मैं आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल से बैनर बनाना बिल्कुल आसान तरीके से सिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, आज आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल से बैनर बनाना सीख जाइएगा। तो दोस्तों वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ मिलेगा, उस पर टच करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बाद उस आने वाले घंटी को भी दबा दें, जिससे आप मेरे नए वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक ऐप को ओपन करना होगा। इस ऐप को डाउनलोड कहाँ से करना है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो दोस्तों जब फर्स्ट टाइम आप इस ऐप को ओपन कीजिएगा तो इस तरह से आपको चार ऑप्शन मिल जाएगा, पहला क्रिएट, दूसरा कंटिन्यू और इसी तरह आगे भी। तो दोस्तों आपको क्रिएट पे टच करना है। जब आप क्रिएट पे टच कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह से एक नया इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे टेक्सचर है, ऑटोमैन है, समर है और भी बहुत सारा ऑप्शन है जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे एल्बम का है और यहाँ पे कलर का है। तो यहाँ इस तरह से आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे टेक्सचर पर जब आप टच कीजिएगा तो आपको यहाँ पे बहुत सारा बैकग्राउंड मिल जाएगा। यहाँ पे आप टेक्सचर से भी बैकग्राउंड ले सकते हैं, यहाँ पे ऑटोमन से भी ले सकते हैं और यहाँ पे समर है यहाँ से भी ले सकते हैं और भी सारा है जहाँ से आप यहाँ पे बैकग्राउंड डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसमें से जिस बैकग्राउंड का यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम एक बैकग्राउंड को ले लेते हैं। बैकग्राउंड पे टच करने के बाद यहाँ पे आपको साइज चूज करना होगा। चलिए हम इस वाले साइज को चूज कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा बैकग्राउंड आ गया बैनर का। अब दोस्तों करना क्या है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है टेक्स्ट का और दूसरा है यहाँ पे जो गैलरी का है और यहाँ पे तीसरा है जो आपको फ्रेम लगाने का है और चौथा है जो इसमें लाइट ज़्यादा या कम करने वाला ऑप्शन है। तो आपको पहले वाले ऑप्शन पे टच करना होगा। जब आप पहले वाले ऑप्शन पे टच कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखा हुआ आ गया है जिसमें लिखा हुआ है डबल टैप टू एडिट। तो आपको इस टेक्स्ट पे डबल टैप कर देना है। जब आप उस पर डबल टैप कीजिएगा तो आपके सामने आपका कीपैड ओपन हो जाएगा। अब आप जो लिखना चाहते हैं इसमें लिख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हम सब्सक्राइब करें लिख दिए और यहाँ अप्लाई का ऑप्शन इस पर टच कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं वो वर्ड यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहा है नीचे, साइज का और रोटेट का। आप चाहे तो इसको रोटेट भी कर सकते हैं और यहाँ से आप चाहे तो इसका साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए तो इस तरह से यहाँ पे साइज आ चुका है। अब दोस्तों इसका अगर कलर बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं गोल सर्किल दिया गया है कॉर्नर में, यहाँ पे आपको टच करना होगा। जब यहाँ पे आप टच कीजिएगा तो यहाँ से आप जो कलर चूज करना चाहे कर सकते हैं। आपको सिंपली कलर पे ले जाके टच कर देना है और यहाँ से जो मीटर है इसको खसका देना है। तो इस तरह से आप कलर भी चूज कर सकते हो और यहाँ पे शैडो लगाना चाहे तो शैडो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहे तो नहीं लगा सकते। ऑप्सिटी भी दिया गया, आप ऑप्सिटी को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए डन पे टच कर देते हैं। तो यहाँ पे मेरा जो टेक्स्ट है यहाँ पे देख सकते हैं कलर हो गया अपने कलर में। अब दोस्तों आपको करना क्या, अगर इस टेक्स्ट का जो फॉन्ट है वो बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत सारा फॉन्ट दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग फॉन्ट है। तो आप जिस फॉन्ट में अपने बैनर को बनाना चाहते हैं यहाँ पे बना सकते हैं। चलिए इसको हम इसी फॉन्ट में रहने देते हैं। अब दोस्तों यहाँ ऊपर में देख सकते हैं यहाँ पे तीन ऑप्शन है, यहाँ पे तीन बिंदु है, इस पर आपको टच करना होगा। और दोस्तों यहाँ से अगर आप बी साइज में लेना चाहते हैं तो बी साइज कर सकते हैं। यहाँ पे एडजस्टमेंट है, यहाँ पे एडजस्टमेंट है, आप अपने हिसाब से अपने फॉन्ट को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप यहाँ से क्रॉस करके बाहर आ सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला वाला। और दूसरा ऑप्शन यहाँ रिमूव का, आप चाहे तो इसे रिमूव कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है अप्लाई का। तो अब आपको अप्लाई पे टच करना होगा। जब आप अप्लाई पे टच कीजिएगा तो आपका जो टेक्स्ट है यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है गैलरी का। दोस्तों अगर आपको ये बैकग्राउंड पसंद नहीं है, आप चाहते हैं कि आपके अपने मोबाइल से कोई बैकग्राउंड बन जाए, तो यहाँ पे आपको टच करना होगा। और यहाँ पे बैकग्राउंड का ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर टच करके आप अपने मोबाइल के अंदर का ले सकते हैं। यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपने मोबाइल के बैकग्राउंड को चूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम बैक आते हैं, हमें कोई बैकग्राउंड नहीं लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इमेज का ऑप्शन है। अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड हमारा यही रहे और इस पर कोई दूसरा इमेज आ जाए तो आपको इमेज पे टच करना होगा। इमेज पे टच करने के बाद दोस्तों आप अपने गैलरी से कोई भी इमेज को ले सकते हैं, जिस इमेज को आप अपने बैनर पे लगाना चाहते हैं। तो चलिए हम अपने गैलरी से इमेज को ले लेते हैं। तो ये मेरा इमेज रहा। तो चलिए हम इस इमेज को ले लेते हैं। और यहाँ से आप इस इमेज को रोटेट करना चाहते हैं, यहाँ से रोटेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे रोटेट का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे साइज का ऑप्शन दिया गया है। तो आप जितने साइज का यूज करना चाहते हैं उस पिक्चर में से उतना ही साइज यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको ड्रैग करके सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ सबसे ऊपर सही का टिक देख सकते हैं, इस पर आपको टच कर देना है। उस पर टच करने के बाद दोस्तों आपका जो पिक्चर है आपके बैनर पर चला आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ पे बैनर पे चला आया है। तो इस तरह से आपका पिक्चर चला आएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने पिक्चर में फ्रेम लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन है तीसरा, इस पर आपको टच करना होगा। और यहाँ पे तरह तरह का फ्रेम है, आप जिस फ्रेम को यूज करना चाहे यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने पिक्चर में फ्रेम भी लगा सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा फ्रेम दिया गया है, आप जो फ्रेम यूज करना चाहे कर सकते हैं। और इस तरह से आप अपने मोबाइल से ही बहुत ही अच्छा बैनर बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तरह तरह का फ्रेम दिया गया है, तो इसमें से हम कोई एक फ्रेम को यूज कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसी फ्रेम को रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ से अप्लाई कर देना होगा और इस तरह से आपका फ्रेम यहाँ पे चलाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे तीसरा ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर टच करके आप यहाँ पे इफेक्ट भी डाल सकते हैं अपने फोटो में, जो इफेक्ट डालना चाहे डाल सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा इफेक्ट दिया गया है, तो आपको जो इफेक्ट अच्छा लगे यहाँ से डाल सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका लास्ट काम क्या है, यहाँ पे सबसे ऊपर सही का टिक देख सकते हैं, इस पर आपको टच करना होगा। उस पर टच करने के बाद दो ऑप्शन आएगा, सेव my drive और एक्सपोर्ट टू गैलरी का। तो आपको एक्सपोर्ट टू गैलरी पर टच कर देना है। उस पर टच करने के बाद आपका ये जो बैनर है आपके गैलरी में ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आप एक अच्छे से बैनर बना सकते हैं। अब चलिए दोस्तों हम बाहर आते हैं और देखते हैं कि इसको डाउनलोड कहाँ से करना है। तो सिंपली दोस्तों आपको प्ले स्टोर में चला जाना है और poster मेकर लिखकर सर्च कर देना है। जब सर्च कीजिएगा तो आपके सामने इस poster मेकर का ऐप आ जाएगा, तो आपको इसी ऐप को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे इसे एक मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया और फोर पॉइंट सिक्स का रेटिंग मिला है। तो चलिए दोस्तों हम बाहर आते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आज की इस वीडियो में आपने सीखा कि किस तरह हम अपने मोबाइल से एक अच्छा सा बैनर बनाएंगे। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।